Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा Simple Interest यानी साधारण ब्याज, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं si। तो बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि सर Simple Interest पे वीडियो बनाई, तो चलिए मैं आपके लिए वीडियो ले आया हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्टिंग से अच्छे से देखिएगा और वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ क्वेश्चन दूंगा जो आपके लिए प्रैक्टिस के लिए है, तो आप प्रैक्टिस करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में उसका आंसर जरूर भेजिएगा। मैं आपका आंसर चेक करूंगा कि आपका आंसर सही आया, आपने कितना सीखा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि Simple Interest यानी साधारण ब्याज के अंदर में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। जैसे मूलधन, मूलधन को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल। मैं अभी आपको सबको पूरा डिटेल में बताऊंगा, पहले आप जान लीजिए क्या क्या होता है। मूलधन होता है, दर होता है, दर को बोलते हैं रेट, समय होता है यानी टाइम, मिश्रधन होता है यानी अमाउंट, और साधारण ब्याज मतलब उस पर कितना interest है, ठीक है, interest कितना है, Simple Interest यानी साधारण ब्याज। आगे देखिए मूलधन यानी इसको डिनोट किया जाता है पी से, क्योंकि इसका जो इंग्लिश वर्ड होता है वो होता है प्रिंसिपल, और पहला लेटर लिया जाता है यानी पी, ठीक है। तो प्रिंसिपल से पी आया तो यहाँ पे मूलधन को पी से डिनोट किया जाता है। अगर आपको कहीं पे पी सिर्फ मिल जाए तो आप समझ जाइएगा वो प्रिंसिपल है। तो जो धन हम कर्ज लेते हैं या किसी को देते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मूलधन, ठीक है। जो धन हम लोग किसी से उधार लेंगे या फिर किसी को देंगे तो वो आपका हो जाएगा मूलधन, ठीक है। ये समझ में आया अच्छे से। आगे देखिए मिश्रधन क्या होता है। जो मूलधन होता है ना उस पर जो ब्याज चलता है, मूलधन मूलधन जो है उस पर आपका जो ब्याज चलता है उसके दोनों के योग को यानी मूलधन प्लस ब्याज दोनों के योग को हम लोग क्या बोलेंगे, मिश्रधन। और मिश्रधन ही हम उसको वापस करते हैं, ठीक है। जैसे मान के चले आपने किसी से दस हज़ार रुपया लिया, ठीक है, और दो साल के बाद उसको वापस किया है ना, तो मान के चले कुछ interest बना था दो हज़ार के आसपास, तो आपको कितना उसको वापस करना होगा, बारह, ठीक है, बारह हज़ार, क्योंकि दस हज़ार वो हुआ और दो हज़ार interest आया था, टोटल आपको कितना वापस करना होगा, बारह हज़ार। तो वही होता है आपका मिश्र धन जो उसको आप वापस करते हैं जिसे आप लेते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। अब देखिए दर क्या होता है, दर को बोलते हैं इंग्लिश में रेट। तो जिस दर से कोई व्यक्ति कर्ज लेता है या देता है उसको क्या बोलते हैं, दर। तो दर होता क्या है, पहले देखिए ये तो परसेंटेज में होता है यानी सिक्स परसेंट के रेट पे या फिर दो परसेंट पाँच परसेंट, ये अलग अलग डिपेंड करता है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। और ये होता है वार्षिक यानी ईयरली होता है ये, ठीक है, वार्षिक दर से होता है। जैसे अगर आपको दिया हुआ है सिक्स परसेंट, इसका मतलब है इसका परसेंटेज अगर आप हटाएंगे तो नीचे में क्या आ जाएगा, बट्टा में सौ, तो यानी कि छः बट्टा सौ होगा। यानी अगर आप सौ रुपया लेते हैं तो उस पर आपको ब्याज कितना देना होगा, छः रुपया। अगर आप दो सौ रुपया लेते हैं तब आपको ब्याज कितना देना होगा, बारह रुपया। जब आप तीन सौ रुपया लेंगे तब आपको कितना देना होगा, अठारह रुपया। तो ये तो आप समझ गए कि दर क्या होता है। अब से आपको डर में कभी भी दिक्कत नहीं होगा, आप डर से आप कभी डरेंगे नहीं, ठीक है।
तो ये दर हो गया, तो दर मतलब हो गया सौ रुपये पर छः रुपया। जो यहाँ पे मैंने हिंदी में भी लिख दिया, अगर आपको ये मैं अभी जो बताया वही यहाँ पे लिखा हुआ है, मतलब सौ रुपया पर छः रुपया और दो सौ रुपया पे बारह रुपया और ती, तीन सौ रुपया पे अठारह रुपया बढ़ता जाएगा। एट परसेंट, अगर यहाँ पे एट परसेंट होता तो सौ रुपया पे एट रुपया वो लेता, ठीक है। आगे देखिए, समय यानी टाइम, जितने समय के लिए कोई व्यक्ति कर्ज लेता है या देता है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, टाइम, यानी टी से इसको डिनोट करते हैं, यानी समय, ठीक है। आगे मैं ले चलता हूँ आपको क्वेश्चन की ओर, आपको मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ। जैसे आपका रहेगा कि Simple Interest, इसका फॉर्मूला आपका यहाँ पे दिख रहा होगा, S I is equal to R T होता है, लेकिन ये परसेंटेज ब्याज के लिए है, ठीक है, ये परसेंटेज ब्याज के लिए है, मतलब जब ब्याज आएगा वो परसेंट वाले के लिए है। मतलब जैसे कोई ब्याज होता है ना दो सौ रुपया, वो रुपया में है, उसको परसेंट में बदला गया है, ठीक है, तो आर टी हो गया। जैसे अगर आपको कोई क्वेश्चन में दिया रहेगा कि आपको दर दिया हुआ है, दर आर से क्या होता है दर, आपको दर दिया हुआ है पाँच परसेंट और टाइम आपको दिया हुआ है दस साल, तो ऐसा ही आप निकालेंगे, यानी परसेंटेज ब्याज निकालेंगे तो कितना आएगा आपका पाँच परसेंट ये हो गया आपका दर और दस वर्ष हो गया, तो आर इंटू टी होता है, तो आर और टी इंटू फाइव और टेन को मल्टीप्लाई करके कितना होगा फिफ्टी परसेंट, यानी आप जितना भी रुपया लेंगे उसका फिफ्टी परसेंट वो ब्याज में जाएगा। तो आपने दस साल लिया तो पचास हो गया, है ना, तो दस साल में आपको कितना हो गया पचास परसेंट आ गया इस पर ब्याज। जैसे आपने दस हज़ार रुपया लिया तो दस हज़ार का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, हाफ होगा, यानी पाँच हज़ार। तो आपको टोटल उसको कितना अमाउंट वापस करना होगा दस साल के बाद, तो दस हज़ार ये हो गया और पाँच हज़ार उसका interest, तो पंद्रह हज़ार, ठीक है। वही यहाँ पे मैंने लिखा है, यहाँ पर ब्याज पचास परसेंट आ रहा है, यानी जितना रुपया कोई लेगा उसका फिफ्टी परसेंट ब्याज देगा। जैसे दस हज़ार रुपया लेने, दस हज़ार रुपया पर लेगा तो ब्याज पाँच हज़ार, पाँच हज़ार रुपया देना होगा, तो मिश्रधन कितना हो जाएगा, अमाउंट मूलधन प्लस ब्याज दस हज़ार प्लस पाँच हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपया उसको देना होगा दस साल में। पाँच साल रहता तो पाँच छः पच्चीस, यानी पच्चीस परसेंट, है ना। दस हज़ार का पच्चीस परसेंट निकालते जितना आता वो दस हज़ार में आप ऐड कर देते, बस सिंपल है। तो मिश्रधन भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। अब अब देखिए क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ, आपको क्वेश्चन सही क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका, जो कि मैं इसको फोल्ड कर देता हूँ, सही से दिखेगा फिर आपको। यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन है कि छः हज़ार रुपया का टेन परसेंट साधारण ब्याज की दर से तीन वर्ष में कितना ब्याज होगा। आपसे पूछ रहा है कि कितना ब्याज होगा। आपको प्रिंसिपल दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है और टाइम दिया हुआ है, सब कुछ आपको दिया हुआ है, पी आर टी तीनों दिया हुआ है। तो देखिए आप इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ऑप्शन में, अगर आपका ऑप्शन में जो ब्याज है वो परसेंटेज में दिया हुआ है, तब आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, S I is equal to R T. तो क्या हो जाएगा, टेन टेन आर आर आपका वैल्यू कितना दिया? टेन और टी आपको कितना दिया? थ्री तो थ्री इंटू टेन कितना? थर्टी परसेंट तो थर्टी परसेंट उसको देना होगा ब्याज मतलब छः हज़ार का थर्टी परसेंट उसको ब्याज देना होगा। अगर आपसे ब्याज परसेंटेज में पूछा है तो आपका आंसर होगा थर्टी परसेंट लेकिन अगर आप रुपीज़ में आप निकालना चाहेंगे तो आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ तक अगर आपने निकाल लिया थर्टी परसेंट तो आप क्या करिए, साठ परसेंट, साठ का, साठ सॉरी छः हज़ार का थर्टी परसेंट आप निकाल लेंगे। तो छः हज़ार का थर्टी परसेंट निकालने के लिए छः हज़ार गुने तीस और ये परसेंटेज का साइन हटाएंगे तो बट्टा में सौ, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, छः त्रिक अट्ठारह यानी अट्ठारह सौ रुपया उसका क्या होगा ब्याज रुपया में। ये परसेंटेज में होगा तीस परसेंट और रुपया में कितना हुआ अट्ठारह। अगर ऑप्शन में सिर्फ रुपया ही में पूछ रहा है तो आपको इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना है, आपको डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला यूज कर देना है, S I is equal to P R T upon में हंड्रेड, डायरेक्ट आपका आंसर वहां पे आ जाएगा। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे आपका यहाँ पे पी दिया हुआ है, पी आपको कितना दिया है छः हज़ार और आर आपको दिया है टेन परसेंट और आपको टाइम है कितना तीन वर्ष। तो देखिए आप डायरेक्ट ऐसा ही निकाल लीजिए, रुपया में अगर आपको दिया है ना तो डायरेक्ट पी आर टी बट्टा में सौ, डायरेक्ट यहाँ से आपको डायरेक्ट आ जाएगा। पी की पी हो गया छः हज़ार गुने आर हो गया आपका टेन और टाइम हो गया थ्री, थ्री ईयर्स है और ये सौ बट्टा में, तो ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, ये तीस और ये आपका फिर से उतना ही हो गया मल्टीप्लाई, देखिए साठ और गुने तीस उतना ही आया, तो यहाँ पे डायरेक्ट हो गया तो क्षेत्र का अट्ठारह यानी अट्ठारह सौ रुपये ब्याज आया है ना, अठारह सौ रुपये ब्याज आया। आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही चलना है, अगर क्वेश्चन में परसेंटेज ब्याज पूछ रहा है, परसेंटेज में है आपका ब्याज, तब आप आर टी वाला फॉर्मूला यूज करिए, S I is equal to R T, और रुपीज में दिया है तो पी आर टी अपॉन में हंड्रेड। ठीक है, आगे बढ़े, आगे मैं आपको और क्वेश्चन दिखाता हूँ जिसमें आपको मिश्र धन निकालना है। देखिए क्वेश्चन सेम है, छः हज़ार रुपये का दस परसेंट साधारण ब्याज की दर से तीन वर्ष में मिश्र धन कितना होगा। तो पहले आपको क्या करना होगा, इसका ब्याज निकालना होगा कि छः हज़ार रुपया अगर आप लेते हैं दस परसेंट के रेट पे और तीन वर्ष में उस पर कितना ब्याज आएगा। तो हम लोगों ने अभी निकाला था, कितना आया था अठारह सौ पी आर टी करके, तो अठारह सौ रुपया रुपया आया था आपका रुपया में, क्योंकि यहाँ पे आपको रुपीज ही निकालना होगा, क्योंकि परसेंटेज का आप क्या करेंगे, आप परसेंटेज थोड़ी ना ऐड करेंगे छः हज़ार में, है ना। तो यहाँ पे अठारह सौ रुपये कितना है आपका ब्याज आया, तो ब्याज तो यहाँ से आ गया। अब पूछ रहा है मिश्र धन, तो मिश्र धन का फॉर्मूला क्या होता है, मिश्र धन इज इक्वल टू क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज। मतलब आपने जो अमाउंट लिया है कर्ज और उस पर जो interest आया है यानी उस पर जो ब्याज आया है उस दोनों को आप मिला देंगे, वही होगा मिश्र धन यानी अमाउंट जो आप उसको वापस करेंगे, है ना। तो यहाँ पे कितना हो गया, आपने कितना पैसा लिया था, छः हज़ार रुपया लिया था और उस पर ब्याज कितना आ गया अठारह, अट्ठा, सॉरी अठारह सौ, तो छः हज़ार प्लस अठारह सौ करेंगे तो अठहत्तर सौ आपका आंसर आएगा। ठीक है, इतना सिंपल है। I hope आपको इस यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अब मैं आपको ट्रिक दे रहा हूँ, अगर आपको ट्रिक नहीं समझ में आता तो कोई बात नहीं है, लेकिन आप समझने का कोशिश करिए। इससे क्या होगा कि आप दो ही लाइन में इसको सॉल्व कर लेंगे, इतना आपको नहीं करना पड़ेगा। देखिए ट्रिक क्या है, जैसे आपको रेट दिया हुआ था दस परसेंट और टाइम दिया था तीन वर्ष, है ना, तो आपको क्या करना है, परसेंटेज ब्याज निकाल लेना है। आपको कितना परसेंट ब्याज देना होगा, तो कितना हो जाएगा आर इंटू टी, ऐसा इज इक्वल टू क्या होता है आर इंटू टी परसेंटेज ब्याज के लिए। तो आर आपका दस है और टी आपका तीन है, तो तीस हो गया, दस गुने ती, तीन, तो तीस परसेंट। तो इस तीस परसेंट को आप फ्रैक्शन में चेंज करेंगे यानी बट्टे में, तो क्या करेंगे, ये परसेंटेज का साइन हटाएंगे तो बट्टा में सौ आ जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा तो तीन बट्टा दस। अब मुझे बताइए परसेंटेज जो है वो हमेशा बढ़ेगा, परसेंट ब्याज जो होता है वो हमेशा बढ़ेगा, घटेगा तो नहीं कभी भी, बढ़ेगा ही। लेकिन प्रॉफिट एंड लॉस में क्या होता है, घटता भी है, है ना, उसमें हानि भी होता है ना, इसलिए उसमें घट भी जाता है। तो इसमें से बढ़ेगा ही, तो आपको क्या करना है, जो नीचे में है ना उसमें नीचे वाले में ऊपर वाले को ऐड करके ऊपर लिख देना है, मतलब दस प्लस तीन तेरह, और नीचे में जो है उसको सेम टू सेम दस ही का दस लिख देना है। ये इतना आप कर लेंगे। मैं बता रहा हूँ इसका वैल्यू का फायदा क्या है, अभी मैं आपको बताऊंगा इसका फायदा क्या है। पहले इतना समझ लीजिए, आपको परसेंटेज ब्याज निकालना होगा तो थर्टी आया, थर्टी परसेंट, परसेंटेज का साइन हटाएंगे, इसको फ्रैक्शन में बदलेंगे तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, तीन बटा दस। आप क्या करेंगे, इस दोनों का ऐड कर देंगे तो दस और तीन तेरह ऊपर में लिखेंगे जो ऐड करेंगे, उसके नीचे में जो होगा उसको सेम टू सेम नीचे लिख देंगे। उसके बाद जो ये वैल्यू आया है ना, आप इसको डायरेक्ट छः हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी आप प्रिंसिपल, आपका जो भी प्रिंसिपल होगा यानी आपका जो भी मूलधन होगा उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको डायरेक्ट वहां से मिश्र धन मिल जाएगा। इतना प्रोसेस आपको नहीं करना पड़ेगा कि पहले आप ब्याज निकालेंगे फिर ब्याज को मूलधन में जोड़ेंगे, इतना आपको नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे डायरेक्ट ऑप्शन आ, आपको डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे देखिए तेरह बट्टा दस, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तेरह छक अठहत्तर, तो यहाँ से डायरेक्ट अठहत्तर सौ आपका आंसर आ गया। कितना सिंपल है। तो देखिए आपको ये भी लंबा लग रहा होगा, तो देखिए इसमें तीन लाइन गायब हो जाएगा, ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन। आप डायरेक्ट थर्टी बट्टा हंड्रेड लिखेंगे और ये कर लेंगे। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तब, तब होगा ये पॉसिबल, ऐसे नहीं होगा, आपको प्रैक्टिस करना होगा। तो देखिए आपको ऑप्शन ही, ऑप्शन ही से अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना है, क्योंकि चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन चूज करना है। तो आप, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यही फॉर्मूला यूज़ करिए, यही ट्रिक यूज़ करिए, क्योंकि इस फॉर्मूले से जाएंगे तो आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा, है ना। तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी मैं आपको होल वैल्यू बताऊंगा ना तो वहाँ पे ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ये जो मैंने यहाँ पे किया ना वो होल वैल्यू है, अभी आपको मैं बताऊंगा, अभी कंफ्यूज नहीं करिए। पहले ये क्वेश्चन देखिए, जैसे आपसे आप पूछ जाएगा, यहाँ पे तो आप लोगों ने मिश्रधन निकाला, ब्याज निकाल लिया, ये तो हो गया, परसेंटेज ब्याज निकाल लिया, ब्याज रुपया में निकाल लिया और मिश्रधन निकाल लिया, यहाँ तक तो आपने कर लिया। अब जैसे आपसे पूछ देगा दर निकाले या फिर समय निकाले, तब क्या करेंगे? तो सबसे पहले अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले आपको परसेंटेज ब्याज निकालना होगा।
ठीक है, जो भी अगर आप मान के चले आपको ब्याज रुपया में दिया है तो आप उसको परसेंटेज में बदल लीजिएगा, उससे बहुत सारा फायदा है। मैं अभी आपको बता रहा हूँ फायदा क्या है। देखिए फॉर्मूला क्या हम लोगों का परसेंटेज ब्याज का, S I is equal to R T है ना। परसेंटेज ब्याज का यही है, रुपया वाला क्या क्या है पी आर टी अपॉन में हंड्रेड, लेकिन हमको परसेंटेज में चाहिए क्योंकि परसेंटेज ब्याज मैं बोल रहा हूँ निकालने, तो आपको परसेंटेज ब्याज निकालने के लिए आर टी करना होगा। ये कब यूज करेंगे, जब हम लोगों को दर निकालना होगा या फिर समय निकालना होगा तब। तो देखिए मैं क्यों बोल रहा हूँ वो देखिए, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आर टी होता है ना, आर टी। तो जैसे आपको बोलेगा टी निकालने के लिए, तो अगर आप आर से डिवाइड कर देंगे, मान के चलिए कोई आपका ये आपको आ गया है परसेंटेज ब्याज आपका कुछ आ गया है थर्टी परसेंट है ना, और आपको आर से अगर आप डिवाइड कर देंगे उसको तो आर और आर का वैल्यू जो है वो कट जाएगा, तो बचेगा क्या टी, तो आपको क्या निकल गया समय। तो इससे इसके हेल्प से आप क्या निकाल लिया समय। इसी का उल्टा क्या है, देखिए आर से डिवाइड किया तो समय निकला और समय से डिवाइड किया तो आर निकला, यानी दर निकला। समय से डिवाइड करेंगे तो दर निकलेगा और दर से डिवाइड करेंगे तो आपको समय निकल जाएगा। यही यहाँ पे मैं समझाना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं बोला परसेंटेज ब्याज निकालने के लिए, है ना। तो देखिए समय निकालने के लिए परसेंटेज ब्याज में आर से भाग करेंगे और दर निकालने के लिए परसेंटेज ब्याज में टी से भाग करेंगे, बस यही है। मैं आपको अभी क्वेश्चन कराता हूँ ना तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। देखिए मैं आपको क्वेश्चन कराता हूँ, क्वेश्चन देखिए जैसे आपको दिया हुआ है क्वेश्चन कि आपका मूलधन दो हज़ार रुपया है और टाइम आपका पाँच वर्ष है और ब्याज आपको दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे ब्याज जो है वो परसेंटेज में नहीं दिया हुआ है, ये गौर करिएगा रुपया में दिया हुआ है। तो यहाँ ब्याज रुपया में है तो पहले इसको परसेंटेज ब्याज में बदलेंगे, परसेंट वाला ब्याज में इसको बदलेंगे। तो परसेंट वाला ब्याज में बदलने के लिए फॉर्मूला आता है, क्या करना है, फॉर्मूला नहीं भी होता आप ऐसे ही समझ लीजिए कैसे करना है। ब्याज को आपको ऊपर रखना है और कितने में से आपको निकालना है तो दो हज़ार, तो दो हज़ार का प्रिंसिपल है तो दो ही हज़ार का निकालेंगे ना ब्याज, तो दो दो सौ अपॉन में दो हज़ार, आप परसेंटेज में बदलने के लिए सौ से मल्टीप्लाई, तो ये दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा और इससे ये कट जाएगा दस और दस का एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या बच गया दस, यानी दस परसेंट आपका क्या हो गया ब्याज। यहाँ पे आपका रुपया में दिया हुआ है और यहाँ पे आपने इसको परसेंटेज में बदल दिया, तो परसेंटेज में बदलने के लिए यहाँ पे फॉर्मूला मैंने लिख दिया है, ब्याज ऊपर में मूलधन नीचे में गुने सौ, ठीक है। तो इस सबको आप अच्छे से एक नोट कर लेंगे अपने कॉपी में, फेयर कॉपी में, और अच्छे से उसको याद कर लेंगे। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको खुद ब खुद याद हो जाएगा। और देखिए दर, दर निकालने के लिए मैंने अभी आपको बताया समय से डिवाइड करेंगे, ये समझिए आपको आर निकालना है तो टी से डिवाइड करना है, टी निकालना है तो आर से डिवाइड करना है, उल्टा करना है, ठीक है। आर निकालने के लिए टी से डिवाइड करेंगे और टी निकालने के लिए आर से डिवाइड करेंगे, किसमें, तो परसेंटेज ब्याज में, है ना।
देखिए जैसे आपको दर निकालना है तो आप क्या करेंगे, आप परसेंटेज ब्याज लेंगे तो परसेंटेज ब्याज आपका कितना है, दस परसेंट है, और आपको टाइम कितना है, पाँच वर्ष। देखिए यहाँ पे पाँच वर्ष है तो पाँच से डिवाइड कर दिया मैंने तो पाँच दूनी दस यानी दो परसेंट इसका दर है। मतलब ये जो ब्याज आया है ना ये दो परसेंट के रेट से आया है, ठीक है। ये समझ में आया कैसे मैंने निकाला है, कितना आसान था। आगे देखिए अब समय निकालने के लिए सेम, ये आप घर पे ही प्रैक्टिस कर सकते हैं या फिर वीडियो पॉज करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको प्रिंसिपल दिया है पाँच हज़ार रुपया, आर आपको दिया हुआ है यानी रेट आपको दिया हुआ है टेन परसेंट, टाइम आपको निकालना है, ब्याज यहाँ यहाँ पे ब्याज जो है वो आपका फिर से रुपया में है, आपको परसेंटेज ब्याज निकालना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, परसेंटेज ब्याज को ऊपर, मिश्र धन सॉरी मूलधन को नीचे गुने सौ, तो दो जीरो से दो जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो, पाँच तिया पंद्रह, यानी तीस परसेंट इसका क्या हो गया परसेंटेज ब्याज, है ना। तो आप क्या करेंगे, परसेंटेज ब्याज में दर से डिवाइड कर देंगे, तो परसेंटेज ब्याज आपका कितना है तीस और दर कितना आपका दस परसेंट, तो दस परसेंट आ गया। ये परसेंट का साइन हटाएंगे तो ऊपर में सौ और ये परसेंटेज का साइन हटाएंगे तो नीचे में सौ, या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पे परसेंटेज से परसेंटेज काट दीजिए तो तीस बट्टा दस, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तीन बट्टा एक यानी तीन वर्ष इसका आंसर होगा। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट यहाँ पे काट के आप तीन वर्ष ला सकते हैं, ठीक है। आपको समझ में आया? अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो मैं लास्ट में क्वेश्चन दूंगा, आप वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये तो समझ में आ गया कि समय कैसे निकालते हैं और दर कैसे निकालते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, पहला स्टेप कि पहले आपको ब्याज जो है वो आपको परसेंटेज में बदलना होगा। अगर आपको परसेंटेज में दिया हुआ है क्वेश्चन में तो आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको अगर टाइम निकालना है तो दर से डिवाइड कर दीजिए, और दर निकालना है तो टाइम से डिवाइड कर दीजिए, सिंपल है। ये तो समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। आगे मैं आपको बता रहा हूँ होल वैल्यू। होल वैल्यू का बहुत ज़्यादा यूज़ है डिस्काउंट में भी और प्रॉफिट एंड लॉस में भी और इस चैप्टर में भी। तो देखिए होल वैल्यू को डब्ल्यू भी लिखते हैं। होल वैल्यू हमेशा परसेंटेज ब्याज का ही निकालते हैं, लेकिन compound interest में ऐसा नहीं होता है, उसमें हम लोग दर का निकालते हैं। तो मैं जब compound interest पढ़ाऊंगा तो मैं आपको वहाँ पे जरूर बताऊंगा। तो पहले आप ये समझ लीजिए कि होल वैल्यू हम लोग एस आई में यानी Simple Interest में किसका निकालते हैं, तो परसेंटेज ब्याज का ही निकालते हैं। तो देखिए जैसे आपका क्वेश्चन है कि दस, दस आपका यहाँ पे रेट है, दस परसेंट आपका रेट है और टाइम आपका दो वर्ष, तो ऐसा ही आप निकालेंगे तो क्या करेंगे, आर इंटू टी है ना, तो आर इंटू टी क्या हो जाएगा, टेन इंटू टू यानी ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे आपका ब्याज आ जाएगा। तो यहाँ से ब्याज आपका निकल गया, क्योंकि परसेंटेज ब्याज का ही होल वैल्यू निकालते हैं, तो यहाँ से आपको पहले ब्याज भी तो आना चाहिए, परसेंटेज ब्याज, तो वही यहाँ से मैंने निकाल लिया है। तो परसेंटेज ब्याज कितना आ गया, ट्वेंटी परसेंट। अब देखिए इस ट्वेंटी परसेंट को ही मैं अब होल वैल्यू में कन्वर्ट करूंगा। तो कन्वर्ट करने के लिए क्या है रूल, आपको परसेंट का, परसेंट का जो साइन है वो हटाना होगा। तो वो हटाने के लिए क्या करेंगे, डिवाइड बाई सौ करेंगे।
है ना, परसेंट का साइन हटेगा, डिवाइड बाई सौ हो जाएगा। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, दो पंचे दस, यानी एक बट्टा पाँच। अब मुझे बताइए जो ब्याज है वो हमेशा बढ़ेगा, है ना, तो यहाँ पे ब्याज जो हमेशा बढ़ेगा तो पाँच में एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा छः, और नीचे में जो रहेगा उसको सेम टू सेम लिख देंगे, यानी छः बट्टा पाँच। अब यही आपका होल वैल्यू हो गया, इसका बहुत ज़्यादा यूज है, मैं बताऊंगा कि इसके हेल्प से आप क्या क्या कर सकते हैं। अब एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, जैसे आपका प्रॉफिट एंड लॉस होगा उसमें क्या होता है, जो अगर लॉस होता है आपको तो वहाँ पे घट जाता है, है ना, तो वहाँ पे अगर घटता है तो आपको यहाँ पे घटा के लिखना होगा। अगर आप प्रॉफिट लॉस सॉल्व कर रहे हैं, अगर वहाँ पे आप होल वैल्यू निकाल रहे हैं तो वहाँ पे आपको पाँच में से घटा के चार, अगर लॉस हो रहा है तो, अगर गेन हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है तो फिर वहाँ पे आप ऐड ही करके लिखेंगे। ये तो समझ में आ गया यहाँ से, इसलिए यहाँ पे मैंने लिख दिया ब्याज हमेशा बढ़ेगा इसलिए जोड़े हैं। तो पाँच एक छः, छः बट्टा पाँच। अब देखिए इसका होल वैल्यू का यूज़ क्या है, तो होल वैल्यू मैंने यहाँ पे निकाल लिया। अब जैसे मैंने आपको प्रिंसिपल यहाँ पे आपको दे दिया है, है ना, प्रिंसिपल आपको यहाँ पे दे दिया, वही क्वेश्चन है, आर आपको यहाँ पे है और टी यहाँ पे आपको दिया हुआ है और पी आपको यहाँ पे पाँच हज़ार दिया। बोल रहा है अमाउंट निकालने, यानी मिश्र धन निकालने के लिए। तो मिश्र धन निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, पहले तो ब्याज निकालना पड़ेगा, ब्याज में प्रिंसिपल को जोड़ना होगा। अगर आप इतना झंझट से बचना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट होल वैल्यू निकालिए और होल वैल्यू को डायरेक्ट आप प्रिंसिपल से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो देखिए पाँच हज़ार गुने छः बट्टा पाँच, तो पाँच से इसको काट देते हैं, पाँच का पाँच और जीरो, यानी एक हज़ार ये हो गया, और छः से मल्टीप्लाई करेंगे छः हज़ार, यानी इसका जो मिश्र धन है वो कितना होगा छः हज़ार। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो मैं आपको प्रोसेस से बना के दिखाता हूँ। देखिए प्रोसेस क्या हम लोगों का, पी आपको कितना दिया हुआ है पाँच हज़ार और आपको आर दिया हुआ है टेन परसेंट और आपको टाइम दिया हुआ है दो वर्ष। देखिए तो आपका फॉर्मूला क्या था, पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा ब्याज, है ना, तो ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या है P R T, P R T upon में हंड्रेड। तो देखिए इस फॉर्मूले से भी उतना ही आंसर आएगा, तो पाँच हज़ार गुने दस और गुने दो बट्टा सौ, तो ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, तो बच गया आपका यहाँ पे पचास और यहाँ पे यहाँ पे बीस, ठीक है। अब देखिए पाँच दूनी दस यानी एक हज़ार, एक हज़ार पे आपका कितना आया ब्याज आया ये, ठीक है, ये आपका क्या है ब्याज रुपीज़ में, तो ब्याज यहाँ पे आपका एक हज़ार आया है। अब आपको क्या निकालना है मिश्र धन, तो मिश्र धन का फॉर्मूला क्या होता है P plus I, P यानी आपका मूलधन, मूलधन, और ये आपका क्या होता है आई आपका क्या होता है ब्याज। तो मूलधन आपका कितना है पाँच हज़ार और ब्याज आपका यहाँ से कितना आया है एक हज़ार, तो आपको टोटल कितना हो गया छः हज़ार।
तो देखिए यहाँ पे आपको कितना लंबा प्रोसेस करना पड़ा, ये निकाल ये आपको निकालना पड़ा, पी आर टी करना पड़ा, फिर यहाँ पे पी और आई को जोड़ना पड़ा। अगर आप इस सबसे बचना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट होल वैल्यू निकालिए। आप होल वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो मैं आपको फिर से बता दूं, परसेंटेज ब्याज का ही होल वैल्यू निकलता है पहला। तो आपको पहले तो परसेंटेज ब्याज निकालना है। परसेंटेज ब्याज जो आएगा आपका उसमें आपको परसेंटेज का साइन हटाना है। तो हटाने के लिए नीचे में सौ आ जाएगा, ये फ्रैक्शन में बदल जाएगा तो वन बट्टा पाँच, एक बट्टा पाँच हो जाएगा। और आपको उसको ऐड कर देना है, तो पाँच में एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा छः, छः बट्टा पाँच। अब आपको अमाउंट अगर बोलेगा निकालनी यानी मिश्र धन, तो आप डायरेक्ट प्रिंसिपल में छः बट्टा पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको छः हज़ार आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको इतना मेहनत नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने फॉर्मूला लिख दिया हुआ है, क्या करना आपको, अगर आपको अमाउंट निकालना है यानी मिश्र धन निकालना है तो मूलधन गुने होल वैल्यू, सिंपल। आगे बढ़े। अब देखिए, अब उल्टा पूछ दे, अगर उल्टा पूछ दे, जैसे आपको मिश्र धन ही दे दे और पूछे आपसे कि मूलधन क्या था, तब भी आप होल वैल्यू का यूज कर सकते हैं। लेकिन आपको काम क्या करना होगा कि इसको उल्टा कर देना होगा। जो होल वैल्यू है ना, जैसे यहाँ पे होल वैल्यू कितना निकला छः बट्टा पाँच, तो इसका उल्टा कर दीजिए। ठीक है, तो इसका उल्टा कर देंगे तो कितना हो जाएगा पाँच बट्टा छः। और यहाँ पे आपका जो अमाउंट दिया होगा वहाँ पे अमाउंट डाल दीजिए और उसको पाँच बट्टा छः से गुना कर दीजिए, तो छः से ये कट जाएगा एक हज़ार, एक हज़ार गुना पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार ही तो हमारा मूलधन था। तो यहाँ से डायरेक्ट मूलधन मिल गया। अगर आप चाहेंगे तो इसको प्रोसेस से भी बना सकते हैं, लेकिन वो जो प्रोसेस है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा। आपको कुछ क्वेश्चन दे देता हूँ, आपको ऊपर स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन दिख रहे हैं, इसको आपको बना के कमेंट बॉक्स में मुझे भेजना है। मैं आपको चेक करूँगा कि आपने कितना सीखा है अभी तक। ठीक है, तो मैं आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।